हाय गाइस, आप लोगों को आज बता रही हूँ एक बहुत इंपॉर्टेंट सेटिंग के बारे में। कई बार क्या होता है कि हमारी कुछ इन्वेंट्री होती है जो Amazon के स्टोरेज सेंटर में पड़ी हुई रहती है, फुलफिलमेंट सेंटर में पड़ी हुई रहती है, लेकिन उन पर कोई सेल नहीं आती है। तो हमें क्या करना होता है कि आज मैंने देखा कि मेरी कुछ इन्वेंट्रीज है, एक एक यूनिट जिनका रखा हुआ है जो सेल नहीं हो रही है, तो मैंने आज उनका रिमूवल ऑर्डर क्रिएट किया है। कैसे करना है हमें, ये मैं आप लोगों को अभी एक वीडियो में दिखाऊंगी। जल्दी से एक क्विक वीडियो मैंने आप लोगों के लिए बनाया। हम क्लिक करेंगे थ्री डॉट्स पे, इन्वेंट्री, उसके बाद मैनेज ऑल इन्वेंट्री। ये आ गई है सारी इन्वेंट्री मेरे सामने। इन्वेंट्री में से जो मेरी सेल नहीं हो रही है मैंने उसे सिलेक्ट कर लिया। ऐसी चार इन्वेंट्रीज हैं जिसकी एक एक यूनिट मेरी सेल नहीं हो रही है। Action on four selected, create removal order. उसके बाद ये देखिए यहाँ क्लिक करेंगे येस कंटिन्यू पे। जैसे ही क्लिक करेंगे ये पूछेगा आपको डिलीवर करना है या डिस्पोज करना है। डिस्पोज मतलब फेंकना, हमें डिलीवरी एड्रेस पे चेक करके डिलीवरी मंगा लेनी है, ठीक है, कोई फेंकता नहीं अपनी चीज़। उसके बाद राइट हैंड साइड पे आ जाएंगे। यहाँ पे देखिए एक एक यूनिट मैंने आपको बताया था ना कि एक एक यूनिट बचा हुआ है जो सेल नहीं हो रहा, तो मैं इनको वापस मंगा लूँगी क्योंकि फालतू में स्टोरेज क्यों मैं वहाँ पे अपनी स्पेस क्यों ऑक्यूपाई कर रहा हूँ। तो इन चारों यूनिट्स को मैं अपने पास एक एक यूनिट है, चारों को एक एक वापस मंगा लूँगी। अगर दस यूनिट है तो आप दस भी वापस मंगा सकते हैं। तो ये मैंने चारों सिलेक्ट कर लिए एक एक यूनिट, और ये मैंने कर दिया क्लिक रिव्यू। रिव्यू पे क्लिक करेंगे, अपना डिलीवरी एड्रेस एक बार फिर से चेक कर लें और कंफर्म कर देंगे। ये हो गया सक्सेस, मेरा रिमूवल ऑर्डर क्रिएट हो गया है। Amazon जो है आपके घर पे ही इसको पहुंचा देगा दो तीन दिन के अंदर। ये एक फ्री सर्विस है, ये आप अपनी स्टोरेज सेव कर सकते हैं, जो आपकी सेल यूनिट नहीं हो रही है उसे आप वापस मंगा लें।